आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Neo-Darwinism is a synthesis of theories proposed by. पूछा गया है Neo-Deawinism जो थ्योरी है वो किन्होंने प्रपोज किया था। तो Neo-Deawinism एक ऐसा थ्योरी है जो कि डार्विन के ही थ्योरी को करेक्टिफाई करके या फिर रेक्टिफाई करके बनाया गया था। डार्विन के थ्योरी में पहले बोला गया था कि फेवरेबल, फेवरेबल जो फेनेटिक्स हैं यानी जो फेनोटिपिक वेरिएशंस है उसी को देख के हम लोग कह सकते हैं कि आगे का इंडिविजुअल जो है वो क्या होगा। लेकिन Neo-Deawinism जो है ये एक ऐसा थ्योरी गिवन हुआ था जिसमें कहा गया था कि जो कैरेक्टर्स पास होते हैं वो फेनोटिपिक नहीं होते हैं और उसके जगह जो सिर्फ जेनोटिपिक कैरेक्टर्स, जेनोटिपिक कैरेक्टर्स हैं वही सिर्फ पास ऑन होते हैं। दैट्स जैसे डीएनए और जेनेटिक मटेरियल वही पास ऑन होते हैं किससे, पेरेंट्स से ऑफस्प्रिंग से, ऑफस्प्रिंग्स तक। और जो फेनोटिपिक कैरेक्टर्स हैं वो पास ऑन नहीं होते हैं बिना जेने-, जेनेटिक्स या फिर जीन्स के। तो यही चीज़ जो है Neo-Deawinism में कहा गया था। और Neo-Deawinism जो है ये गिवन हुआ था हुगो डी वेरिस, जिन्होंने म्यूटेशन का भी कोटेशन निकाला था या फिर थ्योरी निकाला था, और चार्ल्स डार्विन खुद ने। ये दोनों ने क्या किया था, डार्विन के, अ, लॉ को या फिर थ्योरी को रेक्टिफाई करके Neo-Deawinism बनाया था। इसलिए करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा थर्ड ऑप्शन। बाकी ऑप्शंस भी देख लेते हैं। तो पहला है लमार्क। लमार्क एक ऐसे साइंटिस्ट थे जिन्होंने चार्ल्स डार्विन के साथ मिलके theory of use and disuse of organs को बनाए थे, जिसमें कहा गया था कि जो ऑर्गन्स यूज नहीं होते हैं वो धीरे-धीरे क्या होते हैं, एनवायरनमेंट से एक्सटिंक्ट हो जाते हैं। नेक्स्ट है ए आर वैलेस और चार्ल्स डार्विन। तो इन्होंने दोनों ने नेचुरल सिलेक्शन पे कंट्रीब्यूशन किया था। लास्ट है चार्ल्स डार्विन और एफ रेडी। तो इन्होंने स्पॉन्टेनियस जनरेशन पे थ्योरी जो है वो निकाला था, स्पॉन्टेनियस जनरेशन। तो इसका मतलब है हमारा करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाता है, हमारा करेक्ट ऑप्शन हो जाता है थर्ड ऑप्शन, उसको हम लोग टिक कर लेंगे।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।